जय श्री कृष्ण मित्रों मित्रों इस वर्ष 2022 के वार्षिक राशिफल के अनुसार इस वर्ष शुभ ग्रहों की दृष्टि व चंद्रबल के प्रभाव से 12 में से 6 राशियों के सितारे बुलंद रहेंगे। इन छह राशि वालों में है वृषभ, कर्क, कन्या, तुला, वृश्चिक और धनु राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशि वालों के लिए यह वर्ष सामान्य फलदायी रहेगा। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो नए साल 2022 की शुरुआत हो चुकी है। सबसे बड़ी बात तो यह है कि यह साल ज्योतिषीय दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रहा है, क्योंकि इस साल शनि ग्रह, गुरु ग्रह, राहु ग्रह और केतु लंबे समय तक एक राशि में ठहरने वाले ग्रहों का राशि परिवर्तन भी होने जा रहा है। तो ग्रहों के इस बदलाव से इस साल समय समय पर सभी राशियों के जीवन में खट्टे और मीठे अनुभव जुड़ते जाएंगे। लेकिन औसतन रूप से यह साल आपके लिए कितना सुखद और कितना उलझन वाला रहेगा, आप अपने वार्षिक राशिफल के अनुसार जान सकेंगे। तो आइए अब हम जानते हैं इस वर्ष आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार वर्ष 2022 के आरंभ में मेष का स्वामी मंगल ग्रह अपनी ही राशि वृश्चिक में केतु ग्रह के साथ विराजित होकर के आपकी उद्यम क्षमता को धार और विस्तार देगा। वक्त के अनुसार यह समय शक्ल के माध्यम से आपके लिए बेहतर नजर आएगा। तो शनि मकर राशि में है और लोह का पाद दशम शनि अति साहसी बना करके मनमानी करने की ओर आपको प्रेरित कर सकता है। इसके अलावा 29 अप्रैल 2022 को जब शनि ग्रह कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे तब प्रसन्नता में आपके वृद्धि होगी और कामयाबी में पंख लगेंगे और तमाम अड़चन के बाद भी नए आवास की भूमिका निभा पाएंगे। स्वर्ण का पाद एकादश यानी ग्यारहवें शनि संपत्ति कारक और अनिष्ट निवारक भी रहेंगे। और 12 जुलाई 2022 को वक्री शनि वापस मकर राशि में प्रवेश करेंगे तो मौलिक विचारों से कमाल करेंगे। राहु वृषभ में व केतु वृश्चिक राशि में गतिशील है। लोहपात का द्वितीय राहु और अष्टम केतु करीबी मामूली मतभेदों को मनभेद में तब्दील करेंगे और जिंदगी के क्षण जो है आपके उदासी के रंग भरेगा और परिजनों और रिश्तेदारों से विवाद का कारक रहेगा। 12 अप्रैल को जब राहु मेष राशि में और केतु तुला राशि में कदम रखेंगे तो कुछ परेशानियां आपको हो सकती है और बेचैनी आपकी बढ़ सकती है। जेब में सुराख सा महसूस होगा।
और खरीदने की क्षमता में कमी रहेगी। कोई हुनर उभर कर के आएगा और नए विचारों से जय और जयकार होगा, आपको सफलता मिलेगी। कैरियर में नया ठिकाना और आशियाना खोजने का विचार धुकधुकी बढ़ाएगा। किसी का अजीब बर्ताव उलझन भी आपको देगा और आपके प्रतिद्वंदी प्रयास की धार को भोथरा करेंगे। कैरियर में नए सोपान की झलक आपको देखने को मिलेगी। इस वर्ष आपका शुभ रंग लाल है, शुभ अंक आपका नौ है, शुभ ग्रह सूर्य ग्रह और बृहस्पति ग्रह है। शुभ दिशा आपके लिए दक्षिण दिशा रहेगी। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार वर्ष 2022 के आरंभ में वृषभ के मालिक दंड धनुष बाण थामे शुक्र देवता धनु राशि में मित्र सूर्य के साथ गुफ्तगू करेंगे। इस राशि के लोग अपने हुनर से जीवन में नई सीढ़ियां चढ़ेंगे। शनि मकर राशि में है। ताम्रपात का नवम शनि अर्थ में कमी से अनर्थ का एहसास आपको देगा। जेब में भारीपन में कमी महसूस होगी। 29 अप्रैल 2022 को जब शनि कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे तो जीवन में नया उजाला होगा, नई संभावनाएं आपकी बढ़ेगी। स्वर्णपात का दशम शनि चतुर्थ से आपको लाभ कराएगा, मान सम्मान में वृद्धि करेगा। और 12 जुलाई 2022 को वक्री शनि वापस मकर राशि में प्रवेश करेंगे और इससे आपको परेशानी होगी। राहु आपकी राशि वृषभ राशि में और केतु वृश्चिक में होंगे। सोने का पाद का प्रथम राहु सप्तम केतु आपके अंतर्मन के तार को झंकृत करके बेसुरा कर सकते हैं। यह योग मानसिक तनाव के बीज उपजाएगा और परिजनों के स्वास्थ्य को प्रभावित करेगा। और 12 अप्रैल को जब राहु मेष और केतु तुला राशि में कदम रखेंगे तब जिह्वा पर सरस्वती विराजित होकर के आपकी वाणी से आपके जीवन में रंग भरेगी। कानून से जुड़े लोगों की अच्छी सफलता होगी। विधाता का संकेत है कि इस बरस रिस्क से इश्क बेड़ा कर्क कर देगा, इसलिए आपको संभल करके रहना होगा। रुके कार्यों में टाप गियर लगेगा, पर मित्रों से इस साल डर करके आपको रहना चाहिए। कोई बड़ा अवसर आपका द्वार खटखटाएगा। हिम्मत और उद्योग से आपका परचम लहराएगा। गैर नहीं अपने दुख दे सकते हैं। चिराग के जिन्न की तरह पारिवारिक संपत्ति में झमेला खड़ा हो सकता है। साल के मध्य में कोई ठहरा हुआ काम दौड़ पड़ेगा, यानी आपके कार्य को गति मिलेगी। आपके प्रति किसी के हृदय में छिपी ईर्ष्या के प्राकट्य से आपका दिल आपका दिल कुछ खराब हो सकता है, इसलिए इस वर्ष आपको थोड़ा सा सतर्क भी रहना होगा। इस वर्ष आपका शुभ रंग सफेद है और हरा रंग है। शुभ अंक आपका पांच व छह रंग है, छह अंक है। शुभ ग्रह आपका शुक्र ग्रह, बुध ग्रह है। शुभ दिशा आपकी पश्चिम दिशा है। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार वर्ष 2022 के आरंभ में राशि स्वामी बुध मकर में मित्र शनि के साथ गंभीर चिंतन आपको करवाएंगे।
नया बरस आपकी प्रतिष्ठा को धार देगा और आपके जीवन को बड़ी अदा से संवार देगा। इस साल आपकी वाणी के साथ साथ आपकी खामोशी भी तेवर में रहेगी, आपका कौशल रंग लाएगा और आपका झंडा लहराएगा। शनि मकर राशि में अपना काम कर रहे हैं, मिथुन राशि के लिए भविष्य का इंतजाम कर रहे हैं। इस राशि के लोग शनि की ढैया के प्रभाव में हैं। यह शनि मानसिक बेचैनी के साथ शरीर के पिछले व निचले भाग में पीड़ा आपको दे सकते हैं। 29 अप्रैल 2022 को जब शनि कुंभ राशि में प्रविष्ट होगा तब आपको सुकून मिलेगा। 12 जुलाई 2022 को वक्री शनि मकर में जाएंगे और सेहत पर बड़ा सा प्रश्न चिन्ह लगा सकते हैं। देश विदेश या सफर अनुभव जेहन में इत्मीनान व शरीर में थकान देगा। अनुयायियों, सहयोगियों या समर्थकों के परस्पर टकराव की दास्तान आपकी परेशानी पर उभरी खुरदरी इबारतों में नजर आएगी। मेहनत का फल आपको अवश्य मिलेगा। राहु वृषभ व केतु वृश्चिक में है। ताम्र चरण का द्वादश राहु छठे केतु खर्चों को हवा देगा, यानी आपके खर्च बढ़ेंगे। नपी तुली बातों से असर आकाश देगा। जलने वाले परेशानी पर सिलवटों की कसीदाकारी करेंगे। अपने खराब मूड का बम किसी और पर आपको नहीं छोड़ना चाहिए। नए आवास का सुख आपको अवश्य प्राप्त होगा। इस वर्ष आपका शुभ रंग हरा व सफेद रंग है। शुभ अंक आपका 5 व 6 अंक है। शुभ ग्रह शुक्र ग्रह बुध ग्रह है। शुभ दिशा आपकी पश्चिम दिशा है। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार वर्ष 2022 के आगाज पर कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा मंगल की राशि वृश्चिक में मित्र मंगल व शत्रु केतु के साथ गलबलियां करेगा। आपकी राशि पर बुध की सीधी दृष्टि बौद्धिक समृद्धि से नवाजेगी, पर शनि की नजर सुख सुविधा में रुचि के साथ साथ आध्यात्म की ओर आपको आकर्षित करेगी। आकस्मिक खर्च से जेब की गर्माहट में कमी परिलक्षित होगी। शनि मकर राशि में है। रजत चरण का सप्तम शनि उदर कष्ट देगा, पेट में कष्ट देगा। और 29 अप्रैल 2022 को जब शनि कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे तब आपको सुकून मिलेगा। 12 जुलाई 2022 को वक्री शनि मकर में जाएंगे तब आपके हौसले को नया आयाम मिलेगा। राहु वृषभ व केतु वृश्चिक में रहेंगे तो रजत पाद का एकादश राहु पंचम केतु कारोबार को धार देगा और सही फैसले से जीवन को संवार देगा। 12 अप्रैल को राहु मेष और केतु तुला चरण में रहेंगे। लोहपात का दशम राहु चतुर्थ केतु नोटों की उष्मा से मन को प्रफुल्लित करेगा। किसी के प्रति आकर्षण की पतवार से शक्ति को धार मिलेगी। कोई घटना भावुक करेगी। बारिश की बूंदें पलक से नहीं आंखों से छलकेगी। पुराने कैरियर में नई उलझनें जमा होगी। किसी का बर्ताव परेशानी का कारण हो सकता है।
आपका कद कामयाबी की नई सीढ़ियां चढ़ेगा। कड़ी मेहनत का फल आपको अवश्य मिलेगा। व्यापारियों के लिए समय अच्छा रहेगा। इस वर्ष आपका शुभ रंग पीला व सफेद रंग है। शुभ अंक आपका एक, तीन व छह अंक है। शुभ ग्रह शुक्र, मंगल और गुरु ग्रह है। शुभ दिशा आपके लिए उत्तर व पूर्व दिशा रहेगी। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार वर्ष 2022 के आगाज पर सिंह राशि के स्वामी सूर्य धनु में शुक्र के साथ गतिशील होकर के जीवन के कई अलबेले रंग भरेंगे, प्रतिष्ठा में पंख लगेंगे और कैरियर में असर आपका बढ़ेगा। शनि देव मकर राशि में है। ताम्र चरण का छठा शनि अर्थ लाभ आपको करवाएगा। शरीर को आराम, मस्तिष्क को काम मिलेगा। 29 अप्रैल 2022 को जब शनि कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे तो आपके नए कदम से आंतरिक आनंद आपको मिलेगा, आपका प्रभाव बढ़ेगा, उम्मीदें अंकुरित होगी। 12 जुलाई 2022 को वक्री शनि जब मकर राशि में प्रवेश करेंगे तो नई योजनाओं से आपको लाभ मिलेगा। राहु वृषभ में, केतु वृश्चिक में चलायमान है। लोह चरण का दसम राहु, चतुर्थ केतु थोड़ी अर्चन आपको करवाएगा। चेहरे पर मुस्कान भी होगी। 12 अप्रैल को राहु मेष में और केतु तुला राशि में प्रवेश करेंगे तो ताम्रपात का नवम राहु तृतीय केतु में आपको व्यक्तित्व में अनोखी चमक देगा। मस्तिष्क में वैचारिक जकड़न, शरीर में अकड़न होगी, लेकिन यह योग जीवन को कई पुरानी परेशानियों से निर्मुक्त कर देगा। विघ्न दूर होने से अंतर मन को शांति मिलेगी। आने वाला साल आपको अर्श पर बिठाएगा और प्रगति में चार चांद लगेंगे। किसी अन्य की भूल आपके गले पड़ सकती है। किसी विपरीत लिंगी से फोन पर बात करना आपके लिए ठीक नहीं रहेगा। इस वर्ष आपको थोड़ा सा सोच समझ करके कार्य व्यवहार करना होगा। इस वर्ष आपका शुभ रंग लाल, पीला व हरा रंग है। शुभ अंक एक व पांच अंक है। शुभ ग्रह आपके लिए बुध ग्रह, सूर्य ग्रह है। शुभ दिशा आपकी पूर्व उत्तर दिशा है। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार वर्ष 2022 की शुरुआत में कन्या राशि के स्वामी बुध मित्र शनि के साथ उनकी ही राशि में मकर में रहेंगे। आपके संग संग नया साल मनाएंगे। नववर्ष के जश्न में आत्मिक बोध आपको विशिष्टि प्रदान करेगा। भविष्य के चश्मे से प्रतिष्ठा में वृद्धि आपको दिखाई देगी। आने वाले साल में बौद्धिक क्षमता को धार और आनंद मिलेगा। इस बरस आप पार्थ की तरह सटीक निशाना लगाएंगे, खुद को अपने लक्ष्य के करीब पाएंगे। शनि मकर राशि में रहेंगे। ताम्र चरण का पंचम शनि स्वास्थ्य में पलीता करेगा, स्वास्थ्य में बिगाड़ होगा, पर यह शनि इस बरस वक्त की सरजमी पर आपके लिए कई उम्मीदें भी जगाएगा। 29 अप्रैल 2022 को जब शनि कुंभ राशि में प्रवेश करेगा, परेशानी पर उलझनों की लकीरों से विचित्र प्रकार के चित्र बनाएगा। 12 जुलाई 2022 को वक्री शनि मकर में प्रवेश होगा, तब आपका दम फूलेगा, सांस संबंधी विकार आपको हो सकते हैं। राहु वृषभ व केतु वृश्चिक में रहेंगे। विधाता का संकेत यह है कि ताम्रपात का नवम राहु तृतीय केतु नए अवसर भी प्रदान करेगा, पर प्रतिद्वंदी प्रतिष्ठा पर कालीमा से सजावट की कोशिश करेंगे। खर्च में सुरसा के मुख सा विस्तार होगा, खर्च बढ़ेंगे, बहस से आपको बचना चाहिए। 12 अप्रैल को राहु मेष राशि में और तुला में जाएंगे। रजत पात का अष्टम राहु द्वितीय केतु आपको शक्की बनाएगा। संदेह से इस वर्ष आपको थोड़ा सा बचना चाहिए। इस वर्ष आपका शुभ रंग हरा व सफेद रंग है। शुभ अंक 5 व 6 रंग है। शुभ ग्रह शुक्र ग्रह बुध ग्रह है। शुभ दिशा आपकी पश्चिम दिशा है। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार वर्ष 2022 के आरंभ में तुला राशि के स्वामी शुक्र धनु में वैचारिक विरोधी सूर्य के साथ न जाने कहां कहां कार्य करेंगे। लगता है कि वे आपके सुख का आवाहन कर रहे हैं। आने वाला साल गुनगुना रहा है। पिछली बेचैनी से इतर सुख शांति आनंद का आपको अनुभव होगा। जुगाड़ की चाबी से लाभ आपको मिलेगा। कई अच्छे अवसर के पूर्ण उपयोग न कर पाने का मलाल भी आपको होगा। शनि अपनी ही राशि मकर में है, लिहाजा सुख उलझन दोनों का संचार होगा। सही निर्णय से बेड़ा पार होगा। रजत चरण का चतुर्थ शनि श्रम के फल में विलंब से डिप्रेशन या मिथ्या का एहसास भी देगा। किसी बिगड़े रिश्ते में सुधार की संभावना कम रहेगी। इस वर्ष आपका शुभ रंग हरा है व सफेद रंग है। शुभ अंक आपका 5 व 6 अंक है। शुभ ग्रह शुक्र ग्रह है। शुभ दिशा आपकी पश्चिम दिशा है। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार वर्ष 2022 के आरंभ में राशि स्वामी मंगल अपनी ही राशि वृश्चिक में मित्र चंद्रमा केतु के साथ रहेंगे। आपके लिए थोड़ी बेचैनी के साथ चैन के फूल खिलखिलाएंगे। यह मंगल जिंदगी में उन्नति लाएगा। सही निर्णय से किस्मत की बाजी पलटेगी। इस समय आपको आशा की नई किरण मिलेगी। सत्य वचन आपके आभा मंडल को धार देगा। सद आचरण आपके बिगड़े कार्यों को संवारेगा। शनि मकर राशि में गतिशील है। स्वर्णपात का तीसरा शनि आपको अपार साहस और भय दोनों से अलंकृत करेगा। कभी-कभी विचित्र तरह के एहसास भी आपको होंगे। आत्मिक ज्ञान में रुचि आपकी बढ़ेगी। 29 अप्रैल 2022 को जब शनि कुंभ राशि में जाएंगे तो आपके जीवन में कुछ परेशानियां रहेगी। 12 जुलाई 2022 को वक्री शनि जब मकर में प्रवेश करेंगे तो आनंद का अनुभव होगा। राहु वृषभ व केतु वृश्चिक में रहेंगे तो विधाता का संकेत है कि रजत पात का सप्तम राहु और प्रथम केतु आपको तनाव बढ़ाएगा। अधिकारी अजीब आचरण करेंगे। किसी बड़े अनुबंध में नाटकी यू टर्न आने से आपको पीड़ा हो सकती है। किसी छोटे विवाद में तिल का ताड़ से आत्मविश्वास आपका डगमगा सकता है। इस दरमियान आपको स्वयं में किसी आंतरिक शक्ति का आभास भी होगा। 12 अप्रैल को जब राहु मेष में और केतु तुला में प्रवेश करेंगे तो करियर आपका अच्छा रहेगा। जीवन में नया उजाला होगा। साल के मध्य में घिरी धुंध के बीच से रूपहली किरणें कामयाबी के परचम लहराएगी। वाक चातुरी से आपको इस वर्ष अच्छी सफलता प्राप्त होगी। इस वर्ष आपका शुभ रंग केसरिया व लाल रंग है। शुभ अंक आपका 3 व 9 रंग है। शुभ ग्रह सूर्य ग्रह मंगल ग्रह। शुभ दिशा दक्षिण दिशा है। अगली राशि है धनु।
धनु राशि वालों के अनुसार वर्ष 2022 के आगाज में धनु राशि के स्वामी बृहस्पति कुंभ में होंगे। तो ताम्र चरण का दूसरा गुरु आंतरिक बल को दृढ़ और आर्थिक पक्ष को मजबूत करेगा। 13 अप्रैल 2022 को दिन में ग्यारह बज के तेईस मिनट पर जब गुरु मीन राशि में प्रवेश करेंगे तो अंतर्ज्ञान समृद्ध होगा और इसके अलावा सत्ता की नजदीकी से किसी लाभ की रूपरेखा बनेगी। शनि मकर में है, इस राशि के लोग साढ़े साती के अंतिम चरण को भोग रहे हैं। लोहपात का दूसरा शनि आर्थिक बेचैनी, कानूनी पर्चे का कारक रहेगा। शनि की उतरती साढ़े साती शरीर के निचले भाग में आपको पीड़ा दे सकती है। 29 अप्रैल 2022 को जब शनि कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे तो वक्त की क्यारी में नया सूरज खिलाएंगे, यानी आपको सफलता मिलेगी। जीवन के नए पन्ने पर लिखी नई इबारत का आनंद आपको महसूस होगा। 12 जुलाई 2022 को वक्री शनि जब मकर राशि में प्रवेश करेंगे, आपको किसी चक्कर में उलझा करके घन चक्कर बना सकते हैं। आपका सुप्त धैर्य छूटेगा नहीं, धमाके से फूटेगा। किसी के प्रति जलन की महक आपके आभा मंडल को फीका करेगी। राहु वृषभ व केतु वृश्चिक में प्रवेश करेंगे, शायद कोई बड़ा गणित लगाएंगे। विधाता का संकेत है कि लोहपात का छठा राहु द्वादश केतु जीवन की बगिया में सुख के नए बीज बोएगा। नए बीज बोएगा तो 12 अप्रैल को जब राहु मेष में और केतु तुला में कदम रखेंगे तो आंतरिक गुणों में पंख लगेंगे। अपने काम से और अपनी पहचान से आप नए सोपान पर चढ़ेंगे, जिसमें धूप में नहीं स्वयं को तपा करके अनुभवों से अपने बाल पकाएं। ऐसे लोगों के अनुभव और ज्ञान का लाभ आपको मिलेगा। आभा मंडल में ओज और तेज प्रकट होगा। भाग्य बिना मेहनत के इस बरस नहीं चमकेगा। आपके किसी निर्णय पर पहले उंगली उठेगी, बाद में तालियां बजेंगी। नकारात्मक सोच से आपके व्यक्तित्व की चमक और धमक की कमी महसूस होगी। इस वर्ष आपका शुभ रंग पीला व सुनहरा रंग है। शुभ अंक आपका तीन व नौ रंग है। शुभ ग्रह सूर्य व चंद्रमा है। शुभ दिशा आपके लिए उत्तर व पूर्व दिशा है। अगली राशि है मकर राशि। मकर राशि वालों के अनुसार इस वर्ष 2022 की शुरुआत में इस राशि के स्वामी शनि अपनी राशि मकर में विश्राम कर रहे हैं और आपकी जीवन विशा को प्रणाम कर रहे हैं। इस राशि के लोग शनि की साढ़े साती के दूसरे चरण को भोग रहे हैं। स्वर्णपात का प्रथम शनि सेहत पर असर डालेगा। इस राशि के लोगों का आने वाला समय अच्छा रहेगा। उम्मीदें व मानसिक उलझन दोनों लेकर के आया है। ऊर्जा, साहस, उग्रता का संचार होगा। संबंधों का विस्तार होगा। समझदारी से बेड़ा पार होगा, लेकिन गलतियों, मूर्खता से बंटा ढार भी हो सकता है। आपके आंतरिक गुणों पर जमा कोहरा छटेगा। 29 अप्रैल 2022 को जब शनि कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे तो आपको सम्मान मिलेगा। 12 जुलाई 2022 को वक्री शनि मकर में जाएंगे तो गलत फैसले हानि का कारण हो सकते हैं।
श्री और सौंदर्य में बढ़ोतरी होगी, जिह्वा पर असर प्रकट होगा। राहु वृषभ व केतु वृश्चिक में रहेंगे, नई चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा। विधाता का संकेत है कि ताम्रपात का पंचम राहु एकादश केतु जीवन के कैनवास पर कन्नौज के नहीं आंतरिक गुणों के इत्र बिखेरेगा। 12 अप्रैल को राहु मेष में केतु तुला में जाएंगे तो आपको मुखरता प्रदान करेंगे। अदम्य साहस का प्रादुर्भाव होगा। जिंदगी नए स्वप्न दिखाएगी, जेब मुस्कुराएगी, जेब में वजन होगा, पर साथ ही कोई उम्मीद कांच की तरह दरक जाएगी। कोई जोखिम इस साल आपके लिए अवसर बनकर के अवतरित होगा। किसी की टिप्पणी से मन परेशान हो सकता है, मानसिक संताप भी मिलेगा, निरर्थक भागदौड़ हो सकती है। आप भागीरथी हो या ना हो, लेकिन आपके भीतर से गंगा की तरह आंतरिक गुण प्रकट होंगे। किसी अपने की अजीब बातों से आपको ठेस लग सकती है। इस वर्ष आपका शुभ रंग हरा व भूरा रंग है। शुभ अंक चार व छह रंग अंक है। शुभ ग्रह शुक्र, बुध व राहु ग्रह है। शुभ दिशा आपके लिए पूर्व दिशा है। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार इस वर्ष 2022 के आरंभ में इस राशि के मालिक शनि स्वयं आपकी राशि मकर में है। इस राशि के लोग साढ़े साती के प्रथम चरण के अधीन हैं। साढ़े साती के पूर्ण प्रभाव से मानसिक अंतर्द्वंद प्रकट होगा। किसी की बेवकूफी से माथे की लकीरें सिकुड़ेगी। आर्थिक, सामाजिक, मानसिक तनाव प्रकट हो सकते हैं। ताम्रपात का द्वादश शनि, बारहवां शनि थोड़ी परेशानी दे सकता है, लेकिन सभी चुनौतियों को पार कर जाएंगे। प्रतिष्ठा पर उंगली उठ सकती है। आपके सत्कर्म कवच की तरह आपकी रक्षा करेंगे। 29 अप्रैल 2022 को जब शनि कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे, कुछ राहत आपको मिलेगी। 12 जुलाई 2022 को वक्री शनि मकर में कदम रखेंगे। स्वास्थ्य और मन दोनों पर असर पड़ेगा। स्वाभिमान अभिमान के बीच लुप्त होती रेखा से क्षति होगी। राहु वृषभ केतु वृश्चिक में है। इन दोनों का साथ आपके जीवन में नए सुर नया राग छेड़ेंगे। जलने वाले तीड़ी बीड़ी होंगे। परोपकार में रुझान बढ़ेगा। रजत पात का चौथा राहु दसवां केतु आंतरिक कौशल को धार, कामयाबी को विस्तार देगा। अपने पराये सा आचरण करने लगेंगे। 12 अप्रैल को राहु मेष में केतु तुला में चरण रखेंगे। लाभ की बुनियाद पड़ेगी। भविष्य के चश्मे से सम्मान आश, आकाश को स्पर्श करता हुआ दृष्टिगोचर हो रहा है। कोई सितारा टूटे या न टूटे, पर किसी इच्छा के पूर्ण होने की राह बनेगी। आंतरिक गुणों, सुप्त हुनर से फायदे की राह निकलेगी। आपकी कोशिशें आपको काफी सफलता दिलवाएगी। इस वर्ष आपका शुभ रंग हरा व सफेद रंग है। शुभ अंक आपका पाँच व छह अंक है। शुभ ग्रह बुध ग्रह शुक्र ग्रह है। शुभ दिशा आपके लिए उत्तर व पूर्व दिशा है। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार वर्ष 2022 की शुरुआत में मीन राशि के मालिक देवगुरु बृहस्पति मकर में विराजित हैं। यह गुरु अंतर मन में आनंद का संचरण करेंगे। इरादों को बल मिलेगा, उम्मीदों को संबल मिलेगा, तमन्नाओं को पंख लगेंगे। 13 अप्रैल 2022 को दिन में ग्यारह बज के तेईस मिनट पर जब गुरु मीन राशि में गोचर करेंगे तो कैरियर में अनोखी चमक आपको दिखाई देगी। किसी नए करार से नई चेतना का प्राकट्य होगा। शनि मकर में है। रजत पात का ग्यारहवें भाव का शनि योजनाबद्ध तरीके से किए गए आर्थिक निवेश में आपको लाभ देगा। राहु वृषभ व केतु वृश्चिक में रहेंगे। विधाता का संकेत है कि स्वर्णपात का तीसरा राहु नवा केतु कामयाबी के झंडे लहराएगा। शुभ कर्म होंगे। कोई प्रतिद्वंदी परेशान आपको कर सकता है, लेकिन आपके आनंद में कमी नहीं आएगी। आने वाला काल, आने वाला समय आपको काफी सफलता देगा। नई आशाएं जगेगी, व्यक्तित्व में आकर्षण बढ़ेगा, पर किसी की बात या बयान से जमी पर नहीं आपके अंतर्मन पर प्रभाव पड़ेगा। कैरियर में प्रतिष्ठा पर नए पायदान पर पहुंचेगी। आपकी योग्यता की धार आपके कैरियर को संवार देगी और भविष्य निखार देगी। किसी उत्तम कर्म की प्रशंसा भी होगी। प्रतिष्ठा चमकेगी नहीं बल्कि दमकेगी। जल्दी जोश में आपको नहीं आना चाहिए। किसी की सिफारिश से नए अवसर आपको अवश्य मिलेंगे। तथा कथित विरोधियों की सहायता से लाभ मिलेगा। कुछ काम बिना सोचे हो जाएंगे और सोच विचार कर किए गए कुछ काम होते होते रुक जाएंगे। लक्ष्य आपको मिलेगा। अनुभव की अनूठी सौगात भी मिलेगी। आपकी साफ गोई से पुराने मित्र नए विरोधी नजर आएंगे। समझदारी से काम लेना चाहिए। जहां गर्दन झुकाना हो वहीं जबरदस्ती सिर नहीं उठाएं। इस वर्ष आपका शुभ रंग लाल, गुलाबी, महरून और पीला रंग है। शुभ अंक आपका तीन व नौ अंक है। शुभ ग्रह सूर्य चंद्रमा है। शुभ दिशा आपके लिए उत्तर व पूर्व दिशा है। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह वार्षिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।